नमस्कार, दृष्टि आई.ए.एस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत पिछले रिकैप से करते हैं। पहला सवाल है, हाल ही में एक तारे और उसके ग्रह को वैश्विक प्रतियोगिता में विभा और संतमासा नाम दिया गया है, ये नाम किस देश से संबंधित हैं? उत्तर है भारत। चर्चा में रहा शब्द स्ट्रैंड हॉक क्या है? उत्तर है एंड्रॉयड मैलवेयर से जुड़ा बग। किस पूर्वोत्तर राज्य में पहली बार विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी एसईजेड स्थापित किए जाने की अधिसूचना जारी की गई है? उत्तर है त्रिपुरा। विश्व का पहला ग्लोबल रिफ्यूजी फोरम कहाँ आयोजित किया गया? उत्तर है जिनेवा। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा कृषि नीति समृद्धि की घोषणा की गई है? उत्तर है ओडिशा। हाल ही में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तीसरे चरण की शुरुआत की गई है। इसके अंतर्गत राज्यों की हिस्सेदारी कितनी फीसदी है? उत्तर है चालीस। दक्षिणी नौसेना कमान द्वारा एंटी हाईजैकिंग एक्सरसाइज अपहरण का संचालन कहाँ किया गया? उत्तर है Kerala. Uniformed woman in prison administration पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? उत्तर है मध्य प्रदेश। किस राज्य सरकार द्वारा जल साथी कार्यक्रम शुरू किया गया है? उत्तर है ओडिशा। जीएसटी काउंसिल द्वारा हाल ही में सरकारी और निजी लॉटरी के लिए कितने फीसद टैक्स की दर निर्धारित की गई है? उत्तर है अट्ठाईस फीसद। तो चलिए पिछला अभ्यास प्रश्न देखते हैं। आपसे पूछा गया था 10 जनवरी 2020 से निर्धारित खेलो इंडिया गेम्स का तीसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन है कानपुर, गुवाहाटी, इंदौर या फिर नई दिल्ली। खेलो इंडिया गेम्स के तीसरे संस्करण का आयोजन अपने निर्धारित समय पर होगा। बता दें कि इन खेलों का आयोजन गुवाहाटी में 10 जनवरी 2020 से किया जाएगा। इस संस्करण में कुल 20 इवेंट्स आयोजित किए जाएंगे। तो आइए अब यहीं पर असम को देखते हैं। इसकी राजधानी दिसपुर है। यहाँ की मुख्य भाषा असमिया और बोडो है। इस राज्य को लाल नदी और नीली पहाड़ियों की भूमि कहा जाता है। विशाल ब्रह्मपुत्र नदी इस राज्य से होकर बहती है। प्राचीन काल में असम को प्राग ज्योतिष यानी पूर्वी ज्योतिष का स्थान कहा गया है। इसका उत्तरी भाग भूटान और अरुणाचल प्रदेश से घिरा है। इसके पूर्व में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर हैं। वहीं इसके दक्षिण में त्रिपुरा और मिजोरम और पश्चिम में बांग्लादेश, मेघालय और पश्चिम बंगाल स्थित हैं।
तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी गुवाहाटी। आप में से कई लोगों ने इसका सही जवाब दिया है। तो चलिए आज के सेशन का पहला प्रश्न देखते हैं। इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडेरिटी डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 18 दिसंबर, 19 दिसंबर, 20 दिसंबर या फिर 21 December. International human solidarity day 20 December को मनाया जाता है। यह दिवस विविधता में एकता का जश्न मनाने और सॉलिडेरिटी के महत्व के बारे में सार्वजनिक जागरूकता बढ़ाने इत्यादि का दिन है। सॉलिडेरिटी को मिलेनियम घोषणा में 21वीं सदी में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बुनियादी मूल्यों में से एक के रूप में पहचान की गई थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एकजुटता को उन मूलभूत और सार्वभौमिक मूल्यों में से एक के रूप में पहचाना जो 21वीं सदी में लोगों के बीच संबंधों को रेखांकित करते हैं। महासभा ने 20 दिसंबर 2002 को विश्व एकजुटता कोष की स्थापना की थी। इस फंड को फरवरी 2003 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के ट्रस्ट फंड के रूप में स्थापित किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 20 दिसंबर। दूसरा सवाल, ऑपरेशन ट्विस्ट निम्नलिखित में से किसकी पहल है? ऑप्शन है आरबीआई, गूगल, इंडियन आर्मी या फिर ISRO. Reserve bank of India 23 December को ऑपरेशन ट्विस्ट की शुरुआत करेगा। आरबीआई 23 दिसंबर को अपनी ओपन मार्केट ऑपरेशन के तहत लगभग दस हजार करोड़ रुपए की सरकारी प्रतिभूतियों को खरीदेगा और बेचेगा। इस ऑपरेशन का मकसद अर्थव्यवस्था में उत्पादकता का प्रबंधन करना है। आपको बता दें कि ऑपरेशन ट्विस्ट अमेरिकी फेडरल रिजर्व बैंक द्वारा 2011-12 में लिया गया एक कदम है, जिससे लंबी अवधि के उधार को सस्ता किया जा सकता है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए आरबीआई। तीसरा सवाल, होबारा बस्टर्ड निम्नलिखित में से किस प्रकार की जलवायु में रहते हैं? ऑप्शन है आर्द्र जलवायु, शुष्क जलवायु, समशीतोष्ण जलवायु या फिर भूमध्य सागरीय जलवायु। यह खबर इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड से ली गई है। पाकिस्तान सरकार ने हाल ही में कतर के शाही परिवार को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संरक्षित होबारा बस्टर्ड पक्षी के शिकार हेतु विशेष परमिट जारी किया है। आपको बता दें कि होबारा बस्टर्ड बड़े आकार का स्थलीय पक्षी है। यह सामान्यतः शुष्क जलवायु में रहता है। प्रकृति संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ यानी आईयूसीएन के मुताबिक इसकी दो अलग-अलग प्रजातियां पाई जाती हैं। इसकी उत्तरी अफ्रीका में क्लेमाइडोटिस अंडुलाटा और एशिया में क्लेमाइडोटिस मैक्विनी प्रजाति पाई जाती है। एशियाई होबारा बस्टर्ड अरब प्रायद्वीप से लेकर सिनाई रेगिस्तान तक पाए जाते हैं।
तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, शुष्क जलवायु। चौथा प्रश्न, सुर्खियों में रहे बालीमेला जलाशय का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? ऑप्शन है असम, मणिपुर, ओडिशा या फिर केरल। माकपा की ओडिशा इकाई ने मांग की है कि राज्य सरकार आदिवासी निवासियों को स्वाभिमान आंचल में तुरंत पट्टा या दस्तावेज युक्त भूमि अधिकार प्रदान करना शुरू करे। बता दें कि स्वाभिमान आंचल बालीमेला जलाशय के पूर्ववर्ती कट ऑफ क्षेत्र है। बालीमेला जलाशय दरअसल ओडिशा के मलकानगिरी जिले में स्थित है। 2018 में गुरुप्रिया पुल के उद्घाटन के बाद इस जलाशय को सीधे सड़क द्वारा जोड़ा गया। बालीमेला जलाशय को ओडिशा और आंध्र प्रदेश सरकारों की एक संयुक्त बालीमेला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के तहत स्थापित किया गया है। बालीमेला परियोजना दरअसल मचकुंड सिलेरू नदी के विकास का दूसरा चरण है। इसका पहला चरण मचकुंड परियोजना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, ओडिशा। पांचवा प्रश्न, भारत के शीर्ष व्यापार संघों में से एक एसोचैम के 100 साल पूरे होने वाले हैं। एसोचैम का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन देखते हैं, नई दिल्ली, बंगलुरु, गाजियाबाद या फिर चेन्नई। भारत के शीर्ष व्यापार संघों में से एक एसोचैम के 100 साल पूरे होने वाले हैं। इसके लिए आयोजित 100 इयर्स ऑफ एसोचैम के उद्घाटन सत्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिस्सा लिया। इस वार्षिक कॉन्फ्रेंस का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। तो आइए अब एसोचैम के बारे में कुछ जानते हैं। इसका पूरा नाम the Associated Chambers of Commerce and Industry of India है। इसे कॉरपोरेट इंडिया के नॉलेज आर्किटेक्ट के रूप में भी जाना जाता है। इसकी स्थापना 1920 में की गई थी। एसोचैम को व्यापार की नई दुनिया में कॉरपोरेट भारत की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए एक सशक्त, सक्रिय, अग्रगामी संस्था के रूप में देखा जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, नई दिल्ली। छठवां सवाल, ग्यारहवें रीजनल क्वालिटी कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन है हरियाणा, नई दिल्ली, उत्तराखंड या फिर राजस्थान। हाल ही में उत्तराखंड में quality council of India conclave का आयोजन किया गया। आज यानी 20 दिसंबर को उत्तराखंड के रुद्रपुर में ग्यारहवें रीजनल क्वालिटी कॉन्क्लेव का आयोजन हुआ। इस कॉन्क्लेव का उद्घाटन उत्तराखंड के शहरी विकास मंत्री मदन कौशिक ने किया। इसका मकसद व्यवसायों में गुणवत्ता संस्कृति के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अब बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड को प्राचीन धर्म ग्रंथों में केदारखंड, मानसखंड और हिमवंत के रूप में जाना जाता है। उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग होकर देश का 27वां राज्य बना था। इसे देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा चीन और नेपाल से लगती है। वहीं इसकी राज्यीय सीमा उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश के साथ लगती है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, उत्तराखंड।
सातवां प्रश्न, अमेरिका में नेशनल साइंस फाउंडेशन का नेतृत्व करने के लिए किसे चुना गया है? ऑप्शन है doctor Sethuraman Panchanathan, France A Cordova, Vannevar Bush या फिर चार्ल्स डोलार्ड। हाल ही में अमेरिका स्थित नेशनल साइंस फाउंडेशन के नेतृत्व के लिए भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक डॉक्टर सेतुरमण पंचनाथन को चुना गया है। अट्ठावन वर्षीय पंचनाथन फ्रांस ए कोर्डोवा की जगह लेंगे। कोर्डोवा का छह साल का कार्यकाल एनएसएफ निदेशक के रूप में वर्ष 2020 में समाप्त होगा। डॉक्टर पंचनाथन वर्तमान में एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी के कार्यकारी उपाध्यक्ष और मुख्य अनुसंधान और नवाचार अधिकारी हैं। वे एएसयू में centre for cognitive ubiquitous computing के संस्थापक निदेशक भी हैं। बता दें कि नेशनल साइंस फाउंडेशन यानी एनएसएफ एक अमेरिकी सरकारी एजेंसी है जो विज्ञान और इंजीनियरिंग के सभी गैर चिकित्सा क्षेत्रों में मौलिक अनुसंधान और शिक्षा का समर्थन करती है। इसका चिकित्सा समकक्ष संस्थान राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान यानी एनआईएच है। तो इस सवाल का सही जवाब है option A, doctor Sethuraman Panchanathan. आठवां प्रश्न, हाल ही में किस देश ने गांधी सिटीजनशिप एजुकेशन प्राइज को स्थापित करने की बात कही है? ऑप्शन देखते हैं, श्रीलंका, पुर्तगाल, स्वीडन या फिर दक्षिण अफ्रीका। हाल ही में पुर्तगाल के प्रधानमंत्री एंटोनियो कोस्टा ने गांधी सिटीजनशिप एजुकेशन प्राइज यानी गांधी नागरिकता शिक्षा पुरस्कार स्थापित करने की घोषणा की है। हाल ही में राष्ट्रपति भवन में गांधी जी की 150वीं जयंती पर दूसरी बैठक में एंटोनियो कोस्टा ने भी हिस्सा लिया था। वे इस बैठक में भाग लेने वाले एकमात्र विदेशी प्रधानमंत्री थे। तो आइए अब यहीं पर पुर्तगाल को देखते हैं। पुर्तगाल यूरोप में स्थित एक देश है जो केवल स्पेन के साथ अपनी भू सीमा साझा करता है। इसकी पश्चिमी सीमा अटलांटिक महासागर से लगती है। इसकी राजधानी लिस्बन और मुद्रा यूरो है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, पुर्तगाल। नौवां प्रश्न, हाल ही में कौन सा खिलाड़ी आईपीएल 2020 के लिए सबसे महँगा विदेशी खिलाड़ी बना है? ऑप्शन है Chris Morris, Eoin Morgan, Glenn Maxwell या फिर Pat Cummins. Pat Cummins IPL 2020 के लिए सबसे महँगे विदेशी खिलाड़ी बने हैं। कोलकाता नाइट राइडर्स को ज्वाइन करने के लिए उन्हें अमूमन 15.50 करोड़ रुपए मिले हैं। बता दें कि पैट कमिंस टॉप रैंक के टेस्ट बॉलर हैं। इसके अलावा किंग्स इलेवन पंजाब के लिए ग्लेन मैक्सवेल को 10.75 करोड़ रुपए मिले हैं।
जबकि क्रिस मॉरिस को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के लिए 10 करोड़ रुपए मिले हैं। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी पैट कमिंस। दसवां प्रश्न, हाल ही में किसने अंडर 17 महिला फुटबॉल टूर्नामेंट जीता है? ऑप्शन है भारत, स्वीडन, ऑस्ट्रेलिया या फिर ब्राज़ील। हाल ही में स्वीडन ने अंडर 17 महिला फुटबॉल टूर्नामेंट जीत लिया है। स्वीडन ने भारत को चार शून्य से हराकर यह टूर्नामेंट जीता है। आपको बता दें कि इस टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला फुटबॉल एरिना में आयोजित किया गया था। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी स्वीडन। तो चलिए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। Wild life institute of India कहाँ स्थित है? ऑप्शन है लखनऊ, देहरादून, इंदौर या फिर बंगलुरु। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।